Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT. दोस्तों, अगर आप बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन उत्तर प्रदेश के किसी भी परिषदीय विद्यालय में बतौर शिक्षक शिक्षिका भाई बहन कार्य कर रहे हैं तो ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये लेटेस्ट अपडेट्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव होने जा रहा है। दोस्तों, इन दिनों विद्यालयों का औचक निरीक्षण हो रहा है। शिक्षक शिक्षिका भाई बहन ससमय विद्यालय पहुँचने के लिए परेशान हैं। घरेलू कार्यों का निस्तारण करने के बाद कोई भी शिक्षक शिक्षिका भाई बहन की पहली प्राथमिकता होती है कि विद्यालय पहुँच करके शिक्षा दीक्षा दुरुस्त करें। विद्यालय जो भी हैं, जहाँ भी हैं, जैसे भी हैं, दोस्तों तमाम प्रकार की समस्याओं से घिरे हैं। समस्याएँ हैं तो समाधान भी है। अभी हाल ही में एक मामला मीडिया की सुर्खियों में आया कि शिक्षक शिक्षिका इतने लापरवाह हो गए, इतने उदासीन हो गए कि उन्होंने बच्ची को ही बंद कर दिया कक्षा के रूम में। दोस्तों, होता क्या है कि कोई भी शिक्षक शिक्षिका भाई बहन इतना निर्दयी नहीं है कि वो जानबूझ करके किसी भी बच्चे को किसी भी बच्चे को क्लासरूम में बंद कर देगा, कभी नहीं बंद करेगा। होता ये है कि बच्चे मिड डे मील ग्रहण करने के बाद पीछे छोटे बच्चे हैं, पीछे अपना डेस्क बेंच, बेंच पे दोस्तों सो गए और उसके बाद अगर शिक्षक सतर्क नहीं है, ख़ासतौर पे क्लासरूम में जो टीचर है वो अलर्ट नहीं है, उसने ध्यान नहीं दिया, तो ऐसी घटनाएँ घट जाती हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों हम चाहेंगे कि आपका फीडबैक भी मिले, क्योंकि क्रियात्मक शोध का मतलब ही है कि विद्यालय में जो भी आपकी समस्या हो उसको एड्रेस किया जाए, उसका तात्कालिक समाधान निकालने की चेष्टा किया जाए। किसी भी विद्यालय में आप शिक्षक हैं, समुदाय से जुड़ी समस्या हो सकती है, अभिभावक से जुड़ी समस्या हो सकती है, विद्यालय में अपने खुद के स्टाफ से जुड़ी समस्या हो सकती है, लीडरशिप की प्रॉब्लम हो सकती है, यानी हेड टीचर या प्रभारी शिक्षक जो भी कार्य कर रहे हैं उनके लेवल पे भी समस्या हो सकती है। आप अपनी समस्या इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में दोस्तों लिख डालें। ये वीडियो बिल्कुल हमारे स्कूल शिक्षा महानिदेशक तक जाएगा, ऐसा मेरा दोस्तों मानना है। बिल्कुल आप अपनी जो भी विद्यालयी समस्या है उसको कमेंट बॉक्स में लिख डालें।
सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी हेड टीचर की है कि लीडरशिप लेवल पे अपने आप को चुस्त दुरुस्त कर लें, अपने आप को अलर्ट कर लें, संवेदनशील बना लें, रिस्पॉन्सिबल बना लें। शिक्षकों से एक सार्थक वार्तालाप कर लें, उसको बिल्कुल अपने आदेश पुस्तिका पे भी लिख डालें कि कक्षा अध्यापक की जिम्मेवारी होगी। स्कूल छोड़ने से पहले देख लेने हैं कि डेस्क या बेंच के आसपास नीचे कहीं कोई बच्चा सो तो नहीं रहा है या कोई ऐसा बेजुबान जानवर जैसे कुत्ता हो गया या कोई भी पालतू जीव जंतु अक्सर दोस्तों विद्यालय परिवेश में आ ही जाते हैं। और अगर आ गए, आपने ध्यान नहीं दिया तो परिवेश जब आप विद्यालय बंद करके चले जाते हैं तो परिवेशगत जो भी तत्व होते हैं वो हावी होते हैं। मान लीजिए कुत्ता ही प्रवेश कर गया, कक्षा में बंद है, तो कहीं ना कहीं आप आलोचना के शिकार होते हैं। आप बिल्कुल ये नहीं कह सकते हैं कि हेडमास्टर या संस्था प्रधान की जिम्मेवारी है। कोई ऐसा वाकया जो कि अनफेवरेबल है, कोई ऐसा वाकया जो कि मीडिया की सुर्खियों में आता है, वहाँ सभी की जवाबदेही जिम्मेदारी तय होती है, सभी के खिलाफ कार्रवाई होती है। तो अच्छा हो कि संवेदनशील और जिम्मेवार तरीके से इन समस्याओं को एड्रेस किया जाए और एक सामूहिक प्रयास से इन समस्याओं को विद्यालय पे हावी न होने दिया जाए। विद्यालय में दोस्तों आवारा पशु आ जाते हैं, आप जानते ही हैं, चार दीवारी है नहीं। अक्सर ग्रामीण लोग परिषदीय विद्यालयों को ही सेंटर बनाते हैं। वहाँ पे किसी भी क्लास में अगर वहाँ पे दरवाज़ा नहीं है या कोई ऐसी बात है तो पशुओं को दोस्तों वहाँ बंद कर दिया जाता है। इसके अलावा भी आए दिन आप मीडिया की सुर्खियों में देखेंगे तो विद्यालयों के प्रति जो एक पुनीत या पायस फीलिंग होनी चाहिए, वो फीलिंग दोस्तों देखने को नहीं मिलती है। शिक्षक शिक्षिका भाई बहन विद्यालय में तमाम भौतिक सुख सुविधाएँ एकत्रित करते हैं अपने वेतन से या किसी दानवीर के माध्यम से उसको प्राप्त करते हैं। विद्यालयों में चोरी हो जाती है, अक्सर चोरी की घटनाएँ घटती हैं, लोगों का मनोबल डाउन होता है और उन चीज़ों को इकट्ठा करने में समय लगता है। आप किसी भी विद्यालय के संस्था प्रधान हों, शिक्षा मित्र अनुदेशक भाई बहन हों, सहायक शिक्षक हों, प्रभारी हों या पूर्णकालिक आप प्रधानाध्यापक हों, आप अपनी समस्या को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में आप बिल्कुल लिख सकते हैं। आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में अपनी समस्या को लिखें। ये समस्याएँ निश्चय रूप से आपकी काफ़ी कम हो जाएँगी। साइकोलॉजिकली आप एक कैथारिसिस का भी ये वीडियो वर्क करेगा, आपको आउटलेट भी मिलेगा और ये पूरा का पूरा वीडियो एज इट इज़ हमारे स्कूल शिक्षा महानिदेशक तक दोस्तों जाना है, ताकि उनको ये पता चले कि परिषदीय विद्यालयों के शिक्षक शिक्षिका भाई बहन आखिर किन समस्याओं का सामना कर रहे हैं। आइए दोस्तों, कुछ बातें भी हालताज में हुई हैं जिसमें इस बात को फोकस किया गया कि परिषदीय विद्यालय के जो भी शिक्षक शिक्षिका भाई बहन हैं, विद्यालय अवधि के उपरांत जब विद्यालय बंद कर रहे हों तो किन बातों पर ध्यान दें। वर्तमान में परिषदीय शिक्षकों पर कार्रवाई सामान्य बात होती जा रही है। इसी क्रम में विद्यालय बंद करते समय कुछ बिंदुओं की उपेक्षा आपको कार्रवाई की जद में ला सकती है। विद्यालय बंद करने हेतु कौन है अधिकृत? विद्यालय का संस्था प्रमुख विद्यालय का प्रधानाध्यापक होता है और विद्यालय के विभिन्न दायित्व प्रधानाध्यापक के ही होते हैं। यदि प्रधानाध्यापक महोदय का यह दायित्व सभी कक्षा अध्यापक को भी वो शेयर कर सकते हैं, साझा कर सकते हैं, बांट दे सकते हैं और दोस्तों आपको उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर के चलना भी है, क्योंकि अगर कोई ऐसी घटना घट जाती है जो कि सही नहीं है, जो कि चित्ताकर्षक है, जो कि सक्षम अधिकारियों के ध्यान को आकर्षित करती है, जिसमें किसी भी बच्चे का या समुदाय के किसी व्यक्ति का नुकसान जुड़ा है, तो कार्रवाई सभी के ऊपर होती है। अंत में स्वयं एक बार जरूर देख सकते हैं, हेड टीचर कक्षा अध्यापक को दे दें, अपने अपने कक्षा की जिम्मेवारी ले लें और बाद में स्कूल जब बंद हो तो हेड टीचर एक बार जरूर देख लें। ध्यान दें कोई बच्चा कक्षा में सोया तो नहीं है। प्राय छोटे बच्चे कक्षा में कक्षा या बेंच पर सो जाते हैं तो कक्षा में पीछे जरूर चेक कर लें। अगर ऐसा होता है और कोई बच्चा कक्षा में बंद हो जाता है तो निश्चित सभी अध्यापकों पर कार्रवाई हो सकती है। या भी देख लें कि कोई जानवर अथवा कुत्ता तो कक्षा में नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि कुत्ते कक्षा में बंद हो जाते हैं और रात में चिल्लाने पर ग्रामीण स्कूल खुलवा कर खुलवा सक कर उन्हें निकालते हैं या ताला तोड़ देते हैं, ऐसी भी बातें होती हैं और उच्च अधिकारियों की को शिकायत भी करते हैं। तो इसकी ओर ध्यान दें कि कोई जानवर विद्यालय में बंद ना हो। दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप ज़रूर अपनी समस्या को वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि इन समस्याओं का तात्कालिक समाधान हो सके। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.